हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आज हमारा टॉपिक है cell division and cell cycle. तो सेल डिवीज़न क्या है? Cell division is a process by which a parent cell divided into two daughter cell. क्या होता है सेल डिवीज़न क्या है? ये एक प्रोसेस है। ये क्या है? एक प्रोसेस है। इसमें क्या होता है, ये एक सेल क्या होता है, ये एक सेल ग्रोथ करता है और ग्रोथ करके क्या होता है, ये डिवाइड करता है। डिवाइड करके दो न्यू डाउटर सेल का फॉर्मेशन करता है। तो इसे क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, सेल डिवीज़न कहते हैं। अब हमारे बॉडी के अंदर सेल डिवीज़न क्यों होता है, ठीक है, हमारे शरीर के अंदर सेल डिवीज़न क्यों होता है, क्यों होता है? क्योंकि जब हमारा सेल जो है अगर वो पुराना हो जाता है या फिर वो डैमेज हो जाता है तो वहाँ पर क्या करता है, उस डैमेज सेल को रिप्लेस कर देता है और रिप्लेस करके सेल जो है क्या करता है, नया सेल का फॉर्मेशन कर देता है और उस जगह पर क्या करता है, उसे उसे हटा देता है। तो जब हमारा बॉडी, अगर हमारे बॉडी में कोई तरह की चोट लग गई या फिर हमारा बॉडी में कोई सेल जो है वहाँ पर का डेड कर गया या डैमेज हो गया या पुराना हो गया, तो क्या करता है, सेल खुद ब खुद क्या होता है, डिवाइड हो जाता है और डिवाइड होकर वो नए सेल का फॉर्मेशन करता है, ताकि हमारा जो बॉडी है, जो हमारा शरीर है, क्या कर सके, हमेशा ग्रो कर सके, हमेशा एक्टिव रह सके। तो हम सभी जानते हैं कि सारे के सारे ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं, एक सेल के बने होते हैं, एक सेल के बने होते हैं। तो ये एक सेल जो होता है वो क्या होता है, ये एक सेल का ग्रोथ, ये एक सेल साइज में अगर बड़ा हो जाएगा, बड़ा होता जाएगा, होता जाएगा, तो उससे क्या होगा, उससे तो ऑर्गेनिज्म नहीं बनेंगे ना। ये अगर डिवाइड नहीं होगा तो क्या इससे क्या होगा, दूसरा सेल नहीं बनेगा, तो ये क्या रिपेयर हो सकता है? अगर ये डैमेज हो गया तो ये रिपेयर हो सकता है? नहीं हो सकता है। हम जानते हैं कि कोई भी जीव, जैसे हम ह्यूमंस हो या फिर सारे प्लांट्स हो या फिर सारे माइक्रोस्कोपिक जो एनिमल्स हैं, वो सब किससे बने होते हैं? वो सब एक सिंगल सेल से बने होते हैं। और वो सिंगल सेल क्या करता है, वो ग्रोथ करता है। वो क्या करता है, ग्रोथ करता है और क्या करता है, ये डिवाइड होता है और डिवाइड होकर कितना मिलियन ट्रिलियंस सेल का फॉर्मेशन करता है, जिससे हम लिविंग्स का फॉर्मेशन होता है। तो सेल जो डिवीज़न होता है, सेल डिवीज़न में जो डिवाइड होने वाला जो ये सेल होता है, ये जो सेल डिवीज़न में जो डिवाइड होने वाला सेल होता है, इसे क्या कहते हैं, इसे पेरेंट सेल कहते हैं। और ये डिवाइड होकर दो नए सेल का फॉर्मेशन करता है, तो इस दो सेल को क्या कहते हैं, इसे डाउटर सेल कहते हैं, ठीक है। ये डाउटर सेल फिर क्या करता है, फिर क्या करता है, ये दो नए सेल का फॉर्मेशन करता है। ये एक सेल जो है ये चार सेल को एक साथ डिवाइड नहीं कर सकता, ये जब भी करेगा तो दो ही सेल डिवाइड करेगा, ठीक है। ये अपने जैसा कॉपी बनाता है।
तो ये जो प्रोसेस जो है ये चलता रहता है। ये पेरेंट सेल डॉटर सेल बनाया, ये डॉटर सेल क्या करता है, दो और डॉटर सेल बनाया, तो ये क्या हो गया, पेरेंट सेल हो गया। फिर ये दो डॉटर सेल जो है, ये चार जो हो गए, ये चार क्या करते हैं, और दो डॉटर सेल बनाएंगे। तो ये जो प्रोसेस जो चलता रहता है, इसे प्रोसेस को क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को कहते हैं सेल साइकिल। और ये प्रोसेस हम ह्यूमंस में क्या होता है, अगर हम, हम अपनी बात करें तो ह्यूमंस में क्या होता है, ये 24 घंटे में सेल क्या होता है, एक बार डिवाइड करता है। तो 24 घंटे में एक बार डिवाइड करता है। तो ये प्रोसेस किस तरह होती है इसे देख लेते हैं। जो सेल साइकिल है हमारा वो दो तरह से कंप्लीट होती है। एक कौन सा होता है, एक इंटरफेज होता है, दूसरा क्या होता है, एम फेज होता है। ये इंटरपेयर होता है, इसमें सेल क्या होता है, ये जो इंटरफेज है इसे क्या कहते हैं, प्रिपेयरिंग फेज कहते हैं। इसमें सेल क्या होता है, प्रिपेयर होता है। प्रिपेयर होने का मतलब क्या हुआ, अगर हम ये एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर हमारा पता होता है कि अगर दो तारीख को कोई एग्ज़ाम है होने वाला है, तो हम लोग क्या करते हैं, ये पता है कि हम लोग दो तारीख को अगर एग्ज़ाम होने वाला है तो क्या करते हैं, उसको बहुत पहले से ही क्या करते हैं, उसके लिए तैयारी करते हैं। हाँ, उसको तैयारी करने के लिए दो, इसका एक एग्ज़ाम्पल देखते हैं, ठीक है। एग्ज़ाम्पल में लेते हैं कि अगर हम लोग का एग्ज़ाम अगर होने वाला है दो तारीख को, वो, वो भी दो घंटे के लिए, तो उसके उस दो घंटे के लिए हम लोग क्या करते हैं, सारी की सारी रात पढ़ाई करते हैं, पूरा पूरा दिन पढ़ाई करते हैं। उसके लिए दो महीने तीन महीने पहले से प्रिपरेशन चलती रहती। तो ये जब प्रिपरेशन चलती है किसके लिए चलती है, सिर्फ ये दो घंटे के लिए चलती है, है ना। तो ये जो दो घंटे के लिए जो प्रिपरेशन हमारी चलती है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, नोट्स बनाते हैं, फिर उसको तैयारी करते हैं, उसको याद करते हैं, उसके बाद उसको लिखने की प्रैक्टिस करते हैं। ये सारी के सारी जो प्रोसेस होती है उसे क्या कहते हैं, उसे ही कहते हैं इंटरफेज कहते हैं, ठीक है। सेल जो है, सेल का जो 95% जो पार्ट्स है वो क्या होता है, 95% जो टाइम है वो किस में जाता है, इंटरफेज में जाता है। और सिर्फ ओनली ऑन 5% जो टाइम है बस वही क्या होता है, एम फेज में। और ये एम फेज जो है वो माइटोसिस भी होते हैं और मियोसिस भी होते हैं, ठीक है। ये सेल पर डिपेंड करता है कि सेल कैसा है, ठीक है। तो ये क्या होता है, अगर हम बत-, हम कहते हैं कि सेल हम ह्यूमंस में 24 घंटे में एक बार जो होता है सेल डिवीज़न, तो ये 95% तो इसमें कितना टाइम हो जाएगा, 23 आवर्स का क्या हो जाएगा हमारा इंटरफेज हो जाएगा। और सिर्फ ओनली ऑन वन आवर का वन आवर ही रह जाएगा कितना? एम फ़ेज़। और ये क्या होते हैं? एम फ़ेज़ क्या होता है? ये माइटोसिस भी होते हैं और मियोसिस भी होते हैं, ठीक है। ये सेल पर डिपेंड करता है। आज हम सिर्फ माइटोसिस के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। फिलहाल पहले इंटरफेज को देखते हैं। इंटरफेज क्या होता है? ये पहला जो होता है ये क्या है? जीवन फेज। जीवन फेज में क्या होता है? सेल ग्रोथ करता है। ये क्या होता है? सेल ग्रोथ करता है और सेल के साइज में वृद्धि होती है, ठीक है। और ये कितने आवर के लिए होता है? ये ये टेन आवर्स में हो, के लिए होता है। ये जो जीवन फेज है कितना टाइम रहता है? दस घंटे रहता है सेल में। सेल उसमें दस घंटे जीवन फेज में बिताता है। उसके बाद क्या होता है? एस फेज। एस फेज में कितना टाइम लेता है वो? इसमें नाइन आवर लेता है। एस फेज को क्या कहते हैं? सिंथेसिस फेज कहते हैं। सिंथेसिस फेज क्यों कहते हैं? इसमें क्या होता है? Amount of DNA is double. इसका मतलब क्या हुआ कि जो ये सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर क्या होता है? क्रोमोसोम होता है। और क्रोमोसोम जो होता है, क्रोमोसोम के नंबर में चेंजेस नहीं आते, वो थर्ट ट्वेंटी थ्री पेयर्स होते हैं तो ट्वेंटी थ्री पेयर ही रहेंगे, उसमें कोई चेंजेस नहीं आते। तो टू एन है तो टू एन ही रहेगा। बट जो डीएनए है, जो डीएनए है क्या करता है, वो अपना कॉपी बना लेता है। वो क्या करता है? वो अपना कॉपी बना लेता है। और नेक्स्ट क्या होता है? एस फेज में सेंट्रियोल्स डुप्लीकेट हो जाते हैं। जो साइटोप्लाज्म में रहता है सेंट्रियोल, हमने पहले पढ़ा है कि ये जो सेंट्रियोल है वो क्या होता है, ये डुप्लीकेट कर जाता है, ये अपने जैसा एक कॉपी बना लेता है। क्या होता है? सेम सेम सेंट्रियोल क्या करता है, अपने जैसा कॉपी बना लेता है। सिंथेसिस फेज में ये होता है कि पहले तो डीएनए का डुप्लीकेशन होता है, डीएनए अपने जैसा ही नया डीएनए का फॉर्मेशन कर लेता है। और नेक्स्ट क्या होता है, सेंट्रियोल जो साइटोप्लाज्म में पाया जाता है वो क्या करता है, अपने आप का कॉपी बना लेता है, सेम सेम कॉपी बना लेता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, G two phase. G two phase में क्या होता है, ये जो डीएनए है और इस डीएनए का डुप्लीकेशन हुआ, सेंट्रियोल्स का डुप्लीकेशन हुआ और साइटोप्लाज्म का जो ग्रोथ हुआ, ये सब कैसे होता है? ये प्रोटीन अगर सेल सिंथेसिस नहीं करेगा तो ये सारा प्रोसेस नहीं होगा, ठीक है। ये जो ज़्यादा वर्क कर रहा है कोई भी काम करने के लिए, जैसे हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए क्या होता है कि ज़्यादा मेहनत लगती है। और ज़्यादा मेहनत लगने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि ज़्यादा खाते पीते हैं, और खाते पीते हैं तो उससे क्या होता है, तो ये भी इस प्रोसेस को करने के लिए क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस करता है, जिसके वजह से ये क्या कर सके, ये एनर्जी स्टोर कर सके। एक और फेज आता है जिसे कहते हैं जी नॉट फेज। ये क्या है? ये क्या है? कोशेंट स्टेज होता है। इसमें क्या होता है कि अगर जन्म के समय जो सेल जिस तरह बना होता है वो हमेशा ऑल लाइफ टाइम जो होता है वो सेम ही रहता है, वो डिवाइड नहीं करता है। वो सेल जो होता है मेटाबॉलिक एक्टिव जरूर रहता है, वो क्या होता है मेटाबॉलिक, मेटाबॉलिक एक्टिव रहता है, बट क्या होता है ये डिवाइड नहीं करता है। ये इसमें हम लोग की बॉडी में वो ऐसा कौन-कौन सेल है, तो कौन-कौन सेल सेल है, ये नर्व सेल होते हैं। हमारे जिस नर्व में, हमारे जो, अ, न्यूरॉन्स में जो सेल पाए जाते हैं वो अगर एक टाइम जो लाइफ टाइम में जो, अ, बर्थ के टाइम में जो वो ग्रो कर जाता है, उसके बाद लाइफ टाइम वो क्या करता है, ग्रोथ नहीं करता है, वो डिवाइड नहीं करता, सॉरी वो क्या नहीं करता है, वो डिवाइड नहीं करता है। वो, वो सेल बना और बन करके, सॉरी वो सेल जी, जीवन से बना और बन करके वो लाइफ टाइम के लिए सेम एक ही पोजीशन पे बिना डिवाइड किए रहता है। वो है नर्व सेल, हार्ट सेल और आरबीसी का सेल, ठीक है। एक आता है जी नॉट फेज। ये क्या है, ये कोशेंट स्टेज है। ये क्या होता है, जब हम लोग का सेल एक बार लाइफ में बन जाता है उसके बाद क्या होता है कि वो डिवाइड नहीं करता, वो ग्रोथ कर गया। अगर लाइफ जन्म के समय जो सेल बन गया है तो उसके बाद वो क्या नहीं, डिवाइड नहीं करता है, वो डिवाइड नहीं करता है, वो ग्रोथ करता है और ग्रोथ करके सेम एक ही पोजीशन पे लाइफ टाइम के लिए रह जाता है। वो कैसा कौन-कौन सेल होता है, वो नर्व सेल होते हैं, वो हार्ट के सेल होते हैं, वो आरबीसी के सेल होते हैं। ये सारे के सारे क्या होते हैं, ये सेल डिवाइड नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्या था, G two phase. G two phase में क्या होता है, प्रोटीन का सिंथेसिस होता है, डीएनए का डुप्लीकेशन होता है, सेंट्रियोल्स डुप्लीकेट हो जाता है एस फेज में। बाकी सारी जो प्रोसेस होती है वो क्या होता है, वो जी टू फेज में होता है। ये कितने घंटे के लिए होता है, ये चार घंटे के लिए होता है। ये बच्चा टेन आवर्स और नाइन आवर यहाँ लग गया तो ट्वेंटी नाइन हो गया। <clears throat> टेन आवर जीवन में और नाइन आवर एस फेज में हो गया, लग गया, तो यहाँ कितना बचा, फोर आवर बचा ट्वेंटी थ्री होने के लिए, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं एम फेज। ये एम फेज मैंने बताया कि ये कितना होता है, ये ऑल टाइम का सेल डिवीजन का सिर्फ ओनली ऑन फाइव परसेंट ही होता है। ये एम फेज जो होता है ये माइटोसिस भी हो सकता है, ये मियोसिस भी हो सकता है, ठीक है। ये एम फेज का हम लोग आज क्या पढ़ेंगे, ये माइटोसिस डिवीजन पढ़ेंगे। कौन सा पढ़ेंगे, माइटोसिस डिवीजन पढ़ेंगे।
तो ये माइटोसिस डिवीजन को और क्या कहते हैं, हिंदी में क्या कहते हैं, इसे कहते हैं समसूत्री विभाजन। हिंदी में इसे क्या कहते हैं, समसूत्री विभाजन। मीन्स क्या हो गया, समान, और सूत्री मतलब क्रोमोसोम। तो मतलब क्या होगा कि समान क्रोमोसोम रहेंगे। अगर अगर हमारे सेल के अंदर टू एन है तो ये जो डाउटर सेल भी बनेगा तो वो क्या रहेंगे, टू एन रहेंगे। ये अगर पेरेंट सेल है तो ये क्या है, ये डाउटर सेल हुआ, और इसके अंदर भी क्रोमोसोम का जो नंबर है वो कितना रहेगा, टू एन ही रहेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि ये सेम सेम समसूत्री मतलब सेम क्रोमोसोम नंबर ही रहेंगे। माइटोसिस को और क्या कहते हैं, माइटोसिस को और कहते हैं सोमैटिक डिवीजन। तो सोमैटिक मीन्स क्या होता है, सोमा मीन्स होता है बॉडी, ठीक है, सोमा मीन्स क्या होता है, बॉडी। तो ये कहाँ होता है, ये माइटोसिस डिवीजन कहाँ होता है, तो हमारे शरीर के, हमारे बॉडी में होता है, बॉडी के सेल में होता है, ऑल ओवर हमारा जो शरीर का सेल है वो सेल में होता है। और ये माइटोसिस डिवीजन कहाँ होता है, ये सिर्फ हमारे जर्म सेल में होते हैं, जैसे ओवा और ओवा और स्पर्म के सेल में ही ये डिवीज़न होता है। ये कहाँ होता है, ओवा के सेल में होता है और स्पर्म के सेल में होता है, ठीक है। तो आज हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, माइटोसिस डिवीज़न पढ़ रहे हैं, जो कहाँ होता है, सोमा सोमैटिक डिवीज़न इसे कहते हैं। ये सिर्फ क्या होता है, हमारे बॉडी सेल में होता है। इसे क्या कहते हैं, इक्वेशनल डिवीज़न। तो मैंने बताया इसका ये हिंदी में क्या होता है, समसूत्री विभाजन, और इंग्लिश में क्या, इक्वेशनल। अगर हमारे सेल के अंदर जो है क्रोमोसोम का नंबर टू एन है तो हमारे डाउटर सेल में भी क्या होगा, टू एन ही रहेगा। इसलिए इसे क्या कहते हैं, इक्वेशनल डिवीज़न कहते हैं। इक्वेशनल मतलब इक्वल, ठीक है, इक्वेशनल मतलब इक्वल डिवीज़न, ठीक है। नेक्स्ट क्या है पॉइंट, नेक्स्ट है number of chromosome remain same. मैंने पहले ही बताया कि क्रोमोसोम का नंबर क्या होगा, सेम सेम ही रहेगा। और ये कहाँ कहाँ होते हैं, ये स्किन सेल में होते हैं, मसल सेल में होते हैं और आई सेल में, और ऑल ओवर जितने भी सेल है, सिर्फ nerve cell, heart cell, RBC के सेल को छोड़ करके बाकी सारे बॉडी सेल में होते हैं ये माइटोसिस डिवीज़न। नेक्स्ट क्या है, एम फेज में क्या होता है, ये दो, ये टू टाइप के होते हैं। तो माइटोसिस डिवीज़न कितने प्रकार के होंगे, दो प्रकार के होंगे। एक पहला क्या है, कैरियोकाइनेसिस, दूसरा क्या है, साइटोकाइनेसिस। तो कैरियोकाइनेसिस मतलब क्या हुआ, कैरियो मीन्स हो गया न्यूक्लियस और काइनेसिस मतलब हो गया डिवीज़न। तो कैरियो मीन्स न्यूक्लियस हो गया, तो इसमें क्या होगा, पहले न्यूक्लियस का डिवीज़न होगा। क्या होगा, कैरियोकाइनेसिस में क्या होगा, न्यूक्लियस का डिवीज़न होगा।
और फिर ये क्या है? साइटोकाइनेसिस। साइटो का मीन्स हम जानते हैं कि सेल होता है और काइनेसिस का मतलब क्या हो गया? डिवीज़न। तो इसमें क्या होगा? सेल का डिवीज़न होगा। पहले न्यूक्लियस का डिवीज़न होगा, उसके बाद क्या होगा? सेल का डिवीज़न होगा। तब हम लोग देखते हैं पहले कि न्यूक्लियस का डिवीज़न कैसे होता है। तो न्यूक्लियस का डिवीज़न जो कैरियोकाइनेसिस है वो भी कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। पहला क्या है? प्रोफेज। दूसरा क्या है? मेटाफेज। तीसरा क्या है? एनाफेज। और चौथा है आपका टीलोफेज। तो प्रोफेज क्या है? ये हमने सेल का स्ट्रक्चर बनाया है, स्ट्रक्चर से आपको समझाते हैं कि ये देखिए <coughs> सेल क्या होता है, सेल का साइज इंक्रीज कर जाता है आपके, पहले ही इंटरफेज, इंटरफेज में ही वो सब हुआ रहता है। प्रोफेज में हम लोग को कुछ इस तरह का दिखता है स्ट्रक्चर, जिसमें सेल का साइज थोड़ा बड़ा रहता है। Centromere start moving to opposite pole, centromere दो बन जाते हैं, ठीक है। सेंट्रोमेयर क्या होते हैं? दो बन जाते हैं और दोनों क्या होते हैं? अपोजिट पोल की तरफ जाने लगते हैं। और क्रोमेटिन क्या होता है? Condense for, condense from chromosome. Chromatin जो होता है वो क्या होता है? कंडेंस होना शुरू हो जाता है। क्या होता है? कंडेंस हो करके वो बिल्कुल इस तरह से थोड़ा उलझे उलझे और अपना कॉपी बना लेता है। जो इंटरफेज में भी हुआ रहता है वो क्या होता है? अपने जैसा कॉपी बना लेता है। ये कॉपी है और ये इसका जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होता है वो थोड़ा थोड़ा डिसअपेयर होने लगता है। नेक्स्ट क्या है? मेटाफेज। मेटाफेज में क्या होता है? ये जो सेंट्रियोल है बिल्कुल अपोजिट साइड चले जाते हैं और अपोजिट साइड जा करके स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन करते हैं। और स्पिंडल फाइबर क्या करता है? क्रोमोसोम के, क्रोमोसोम के सेंट्रोमेयर को क्या करता है? सेंट्रोमेयर से ज्वाइंट हो जाता है। क्रोमोसोम के सेंट्रोमेयर से क्या होता है? ज्वाइंट हो जाता है। मैंने पिछले क्लास में भी पढ़ा है कि सेंट्रोमेयर का काम क्या होता है? स्पिंडल फाइबर से जुड़ना। और ये मेटाफेज जो क्या होता है वो इस तरह का स्ट्रक्चर दिखता है मेटाफेज में, बिल्कुल सेम सेम। अब मेटाफेज में ही हम लोग को क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर बिल्कुल क्लियर दिखता है, जिसके वजह से जो क्रोमोसोम का स्टडी किसमें होता है? मेटाफेज में ही हो पाता है। नेक्स्ट क्या है? एनाफेज। इसमें क्या होता है? सेंट्रोमेयर क्या होते हैं? स्प्लिट हो जाते हैं और क्रोमेटिड सेपरेट हो जाते हैं। ये जो क्रोमेटिड है, क्रोमोसोम का जो सिस्टर क्रोमेटिड है, वो दोनों अपोजिट पोल की तरफ खींचने लगते हैं स्पिंडल फाइबर के ज़रिए। वो दोनों बिल्कुल अलग-अलग हो जाते हैं और इस तरह से स्ट्रक्चर जैसा दिखने लगता है। फिर टीलोफेज है नेक्स्ट लास्ट, इसमें क्या होता है, इसमें होता है कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन रिपेयर हो जाता है। ये जो न्यू-, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो डिसअपेयर हो रहा था वो क्या होता है, फिर से रिपेयर हो जाता है। और वो कुछ इस तरह, ये सेल है अगर बाहर वाला तो ये न्यूक्लियस हो गया, और एक सेल में दो न्यूक्लियस, क्योंकि इस सेल में डिवीज़न हुआ है, सेल में, इस सेल के न्यूक्लियस में क्या हुआ है, डिवीज़न हुआ, और डिवीज़न होकर के क्या हुआ है, दो न्यूक्लियस डिवाइड हो गया है। पहले क्या होता है, न्यूक्लियस का डिवीज़न हुआ, अब जब न्यूक्लियस का डिवीज़न हो गया इस फेज में तो इसके बाद क्या होता है, साइटोप्लाज्म का डिवीज़न होता है। तो साइटोप्लाज्म का डिवीज़न कैसे होता है, उसके लिए एक प्रोसेस होता है फॉरो फॉर्मेशन। सेल क्या करता है, ये जो सेल है, सेल के अंदर, सेल के अंदर दो न्यूक्लियस हो गए हैं। अब तो दो न्यूक्लियस है तो उसमें क्या हो रहा है, उसमें उसको क्या चाहिए, अब सेल के अंदर जो क्या होता है, मैं इंटरफेज में ही अगर माई ऑर्गेनल्स जो होते हैं सेल के अंदर वो क्या होता है, डुप्लीकेट हो जाते हैं। ये डुप्लीकेट होने का मतलब होता है जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो भी डबल हो जाते हैं, और माइटोकॉन्ड्रिया बाकी जितने भी सेल ऑर्गेनल्स हैं पाए जाते हैं वो क्या हो जाते हैं, सब डबल डबल हो जाते हैं। तो डबल डबल होकर के एक सेल में क्या होता है, वो एडजस्ट नहीं कर पाएगा, उसके लिए उसको क्या करना होगा, दो सेल का फॉर्मेशन करना पड़ेगा। और ये दो सेल का फॉर्मेशन इस तरह करता है, ये इस तरह बीच से धंसना शुरू हो जाता है। ये जब बीच से धंसना शुरू हो जाता है, इससे ही क्या कहते हैं, फॉरो। ये क्या करता है, फॉरो का फॉर्मेशन कर देता है, ये फॉरो लाइक स्ट्रक्चर बना देता है यहाँ पर। हाँ, अब फॉरो बना करके क्या होता है, यहाँ पर ये कट जाता है और ये कट करके दो सेल का फॉर्मेशन कर देता है। और इसके अंदर क्या होता है, दो अलग-अलग न्यूक्लियस है और दोनों अलग-अलग सेपरेट हो जाता है इस तरह से। और ये बिल्कुल इसके अंदर का जो क्रोमोसोम है ये फिर से वैसे ही क्रोमेटिड जैसा, थ्रेड लाइक जैसा बन जाता है, ठीक है। तो ये सारा का जो सारा प्रोसेस है ये किसके लिए हुआ, ये डिवीज़न के लिए हुआ, ये सेल के डिवीज़न के लिए हुआ ये सारा प्रोसेस। पहले क्या हुआ, इंटरफेज हुआ आपके, फिर क्या हुआ, इंटरफेज में तीन स्टेजेस हुए, तीनों स्टेजेस के बारे में पढ़ा हमने। पहले क्या हुआ, सेल ग्रोथ करता है, सेल अगर है तो सेल का साइज इंक्रीज किया, उसके अंदर का ऑर्गेनल्स भी धीरे धीरे करके वो डुप्लीकेट होता चला गया। नेक्स्ट क्या हुआ, एस फेज में, एस फेज में न्यूक्लियस के अंदर जो डीएनए है वो क्रोमा, वो डीएनए क्या हुआ, डीएनए का डुप्लीकेशन हुआ। उसके बाद सेंट साइटोप्लाज्म में जो प्रेजेंट है सेंट्रियोल, उसका डुप्लीकेशन हुआ। सेंट्रियोल का मेन रोल होता है सेल डिवीज़न के लिए, इसलिए उसका डुप्लीकेशन होता है और वो डुप्लीकेट होकर के क्या करता है, अलग-अलग अपोजिट पोल की तरफ बढ़ना शुरू कर देता है। फिर जी टू में क्या होता है, उसके लिए प्रोटीन सेल के लिए प्रोटीन का सिंथेसिस करता है। सेल डिवीज़न के लिए जो एनर्जी की ज़रूरत है वो जी टू में क्या होती है, वो उस प्रोटीन का सिंथेसिस करता है। फिर हमने जाना कि एम फेज आता है जी वन के बाद, ये बत, ये जो है आपके पहले जी वन फेज आया, फिर एस फेज आया, फिर जी टू फेज आया, फिर जी टू के बाद क्या आया आपके प्रो फेज आया है, प्रो फेज है। फिर नेक्स्ट क्या है, मेटाफेज। मेटाफेज प्रोफेज में क्या हुआ, आपके जो क्रोमोसोम है, ये जो सेल है, ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर का क्रोमोसोम क्या करता है, सेम अपने जैसा एक नया सिस्टर बना लेता है, एक नया सिस्टर क्रोमोसोम बना लेता है। मगर ये क्या होता है, एक दूसरे से सेंट्रियो, सेंट्रोसोम के जरिए जुड़ा रहता है। तो ये सेंट्रोसोम के जरिए जुड़ा होने के कारण ये क्या होता है, क्रोमोसोम के नंबर में, क्रोमोसोम के नंबर में चेंजेस नहीं आते, सिर्फ इसका सिस्टर, सिस्टर क्रोमैटिन का फॉर्मेशन होता है। तो इस क्रोम सेंट्रोमेयर प्रेजेंट होने की वजह से इसका क्या होता है कि इसके नंबर में, जैसे ये टू एन है, मतलब इसमें अगर क्रोमोसोम का नंबर फोर्टी सिक्स है तो ये क्या रहेगा, लास्ट तक ये फोर्टी सिक्स ही रहेगा, फोर्टी सिक्स, और ये <coughs> डुप्लीकेट होकर इसमें फोर्टी सिक्स ही रहेगा, ठीक है। इसमें भी डॉटर सेल में भी फोर्टी सिक्स ही रहेगा। ये क्या होगा, अगर अगर इसके क्रोमोसोम में चेंजेस आएंगे तो फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स क्या हो जाएगा, ये अगर क्रोमोसोम के नंबर में चेंजेस आएंगे, नंबर डुप्लीकेट होगा तो डॉटर सेल में कितना हो जाएंगे, डबल हो जाएंगे। इसमें कितना हो जाएगा, एट्टी फोर, टू एन है तो यहाँ कितना हो जाएगा, फोर एन हो जाएगा। तो ऐसा नहीं होता है ना, सेम ऑर्गेनिज्म सेम सेल का फॉर्मेशन करता है, cell same cell same cell का फॉर्मेशन करता है, अपने जैसा ही संतान का फॉर्मेशन करता है। तो इसलिए ये क्रोमोसोम के नंबर में चेंजेस नहीं आता है, डीएनए अपना कॉपी बनाता है, ठीक है। एस फेज में क्या होता है, डीएनए अपना कॉपी बनाता है। <coughs> ये मेटा प्रोफेज हो गया, ये मेटाफेज हो गया, ये नेक्स्ट क्या है, एनाफेज। एनाफेज, और फिर एनाफेज के बाद आता है टीलोफेज।
और ये क्या है, ये सारे का सारा प्रोसेस क्या है, यहाँ से लेकर के आपके यहाँ तक, इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, कैरियोकाइनेसिस कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, तो कहते हैं आपके कैरियोकाइनेसिस। और ये जो पार्ट है ये क्या है, ये साइटोकाइनेसिस है। ये क्या है, साइटोकाइनेसिस है, ठीक है। ये सेल का नए साइटोकाइनेसिस होने के बाद सेल का फॉर्मेशन हो गया, सेल का फॉर्मेशन, नए सेल का फॉर्मेशन हो गया। और ये सेल क्या हुआ, ये सेल का फॉर्मेशन कर दिया। और ये जो दो डाउटर सेल बने वो फिर क्या करता है, वो ग्रोथ करता है। वो ग्रोथ करके फिर किस फेज में जाएगा, फिर जी वन फेज में जाएगा, फिर यहाँ से जी एस फेज में जाएगा, फिर एस फेज से फिर क्या होगा, जी टू फेज में जाएगा। फिर क्या होगा, ये जो डाउटर सेल है वो क्या करेगा, फिर ये कैरियोकाइनेसिस होगा उसमें, फिर कैरियोकाइनेसिस होने के बाद फिर साइटोकाइनेसिस होगा, फिर क्या होगा, फिर नया सेल का फॉर्मेशन हो जाएगा, दो और नए सेल का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो ये जो साइकिल जो है वो क्या होता है, लाइफ टाइम चलते रहता है। ये साइकिल क्या होता है, ये लाइफ टाइम चलते रहता है। ये जो डिवीज़न है, सॉरी, ये जो सेल का डिवीज़न है वो क्या होता है, ये लाइफ टाइम चलते रहता है। और इस डिवीज़न को ही, डिवीज़न के प्रोसेस को ही क्या कहते हैं, सेल साइकिल कहते हैं, ठीक है। अब क्या है सिग्निफिकेंस ऑफ माइटोसिस, माइटोसिस का क्या इसके फ़ायदे और तो इसका क्या इसका सिग्निफिकेंस है। अब हम देखते हैं कि सिग्निफिकेंस ऑफ माइटोसिस, तो इसका सिग्निफिकेंस क्या होता है, इसका क्या होता है, repair growth of cell and tissue. तो ये इसका माइटोसिस क्यों होता है, मैंने पहले भी बताया कि पुराने सेल अगर सेल जो हैं वो डैमेज कर जाते हैं या फिर वो डेड कर गए तो वो क्या करता है, नया सेल का फॉर्मेशन करता है और फॉर्मेशन करके क्या करता है, उसका ग्रोथ करता है। तो वो ज़रूरी होता है। सेल का अगर सेल डिवाइड नहीं करेगा, सेल डिवीज़न नहीं होगा, तो अगर हमारा सेल डैमेज हो गया या हमें चोट लग गई तो ये रिपेयर नहीं हो सकेगा। तो इसलिए सेल का डिवीज़न क्या होता है, हमारे ग्रोथ के लिए और रिपेयर के लिए ज़रूरी होता है। Repair growth of cell and tissue, cell का डिवीज़न, माइटोसिस डिवीज़न इसलिए ज़रूरी होता है हमारे सेल को रिपेयर करने के लिए और ग्रोथ करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, restore nucleocytoplasmic ratio. Next mitosis क्या करता है, हमारे जो न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म का जो रेशियो है उसको रीस्टोर करते रहता है, ठीक है। मैंने सेल डिवीज़न को सिंपल ने बताने की कोशिश की है, सिंपली में समझाने की कोशिश की है, तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम मायो मियोसिस के बारे में देखेंगे, ठीक है। आज मैंने क्या देखा है, सेल डिवीज़न, सेल साइकिल और माइटोसिस के बारे में मैंने पढ़ाया है। नेक्स्ट क्लास में हम क्या पढ़ाएंगे? इस क्लास में मैंने सेल डिवीज़न और सेल साइकिल और माइटोसिस को मैंने कवर करने की कोशिश की है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग मायोसिस को देखेंगे, ठीक है। Thank you.